तो डियर स्टूडेंट, जो भी हमारे BA 5th semester के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी है और हिंदी के वो फर्स्ट पेपर की परीक्षा देने वाले हैं, उनके लिए ये वीडियो महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि ज़्यादातर जो प्रश्न है वो आज की इस वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। अगर सिंपल भाषा में समझें तो 75 नंबर का आपका हिंदी का जो फर्स्ट पेपर उसका पूर्णांक होता है, ठीक है, तो उसमें से करीब करीब जो, ठीक है, 40 से जो 50 नंबर के जो प्रश्न हैं वो सिर्फ और सिर्फ आज की इस वीडियो से आने वाले हैं। तो 40 से 50 नंबर अगर आपको पक्के करने हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपके एग्जाम में फंसेंगे ही फंसेंगे। तो बिना देरी किए आप लोगों के साथ हम वीडियो को शुरू करते हैं। एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक देखते रहिए, ताकि जो हमने मेहनत की है, जो जो हमने क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास किया है वो आप तक पहुंच सके, आप और उ-, आप उन क्वेश्चनों को तैयार करके जा सके। ठीक है, इस वीडियो में क्वेश्चन आंसर दोनों इंक्लूडेड है, आपको कोई अन्य वीडियो अब देखने की आवश्यकता नहीं। यहाँ पर आ गए, सिर्फ यही वीडियो देख लीजिए और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन उसमें से कौन-कौन से आपकी परीक्षा में क्वेश्चन आएंगे और उत्तर वो हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक इसी वर्ष 2023 और 24-24 का मैंने मॉडल पेपर का फर्स्ट पेपर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया है, ताकि आपको पता चल सके कि भैया फर्स्ट पेज, जो फर्स्ट पेज होगा वो कैसे होगा। ऐसे ही पे, फर्स्ट पेज होगा, वहाँ पर सेमेस्टर लिखा होगा 5 एग्जामिनेशन 2024 सब्जेक्ट हिंदी और प्रश्न पत्र का नाम यानी फर्स्ट पेपर का नाम है साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना। ठीक है, 75 नंबर का पूर्णांक होता है, आपको लिखा ही पूरी जानकारी। ये मॉडल पेपर भी हम आपको अटैच कर देंगे, इसमें दिए गए क्वेश्चन भी आपको लगभग लगभग हमारी महासंग्राम जो पीडीएफ है जो भी आपको बताने वाले उसमें मिल जाएंगे। बाकी जो क्वेश्चन नहीं होंगे उसको आप लोग सर्च कर लीजिएगा। ये मॉडल पेपर भी आपको हम दे देंगे ताकि आप समझ जाएं कि कैसे पेपर होता है। ठीक है, पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं कि नाटक के मुख्य विशेषताएं बताइए। नाटक, कहानी, एकांकी, उपन्यास, संस्मरण, रेखाचित्र, ये सबसे आप लोग आत्मकथा से परिचित हैं, ये सब विधाएं हैं। ठीक है, तो उसी तरह नाटक जो होता है, ठीक है, नाटक, ये जो नाटक है उस मतलब कोई भी नाटक हो तो उसकी क्या मुख्य विशेषताएं होती है, फिर नाटक जो विधा होती है इसकी क्या विशेषताएं होती है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कुछ विशेषताएं जो पॉइंट वाइज हैं। नंबर एक पे लिखेंगे कि नाटक का कथानक या विषय वस्तु एक प्रसिद्ध कथा या सत्य घटना पर आधारित होता है। जो नाटक होता है वो कहीं ना कहीं एक सत्य कोई घटना घटी होती है तभी उसका टू कॉपी किया जाता है कि भैया कोई मान लीजिए कोई घटना घट गई, वो चाहे ठीक है काल्पनिक घटना हो या फिर किसी के व्यक्ति के जीवन पर आधारित घटना हो या फिर कोई घटना हो, ठीक है, उसी पर आधारित एक सत्य घटना होती है। ठीक है, ये पहली विशेषता हो गई। दूसरी है इसका नायक रमणीय गुणों से युक्त एवं प्रसिद्ध वंश में जन्मा कोई राजा या दिव्य पुरुष होता है। मतलब नाटक में ज़्यादातर क्या होता है कि या फिर कोई वीआईपी घर का आदमी, मतलब कोई इंसान होता, कोई व्यक्ति होता, कोई महिला होती, ठीक है, और उसके जो गुण होते हैं वो क्वालिटी, मतलब क्वालिटी वाला इंसान होता है, गुण युक्त होता है। ठीक है, तो वही बताया जा रहा है, वो प्रसिद्ध इंसान होता है, उसी के बारे में नाटक इंसान लिखते हैं, ठीक है, लोग लिखते हैं कवि और जो लेखककार हैं। तो ये दूसरी विशेषता हो गई। अगली विशेषता है भैया कि इसका नायक एक भद्र प्राकृत का होता है, अर्थात नायक दान देने वाला होता है, ठीक है, और कृतज्ञ विद्वान कुलीन लक्ष्मीवान लोगों के अनुराग का पात्र रूप यो, ठीक है, यौवन एवं उत्साह से युक्त तेजस्वी चतुर एवं सुशील होता है। कहने का मतलब ये होता है कि इसमें जो नायक होता है, मेन जो होता है नाटक का, क्योंकि नाटक में बहुत सारे पात्र होते हैं, अलग-अलग लोग होते हैं, ठीक है, जैसे कि मूवी होती है तो मूवी में भाई नाटक ही एक कहानी तो दिखाई जाती है, तो उसमें क्या होता है कि भाई कोई हीरो रहता है, कोई एक हीरोइन रहती है, कोई गुंडा रहता है, ठीक है, और कोई उसके, ठीक है, गुंडा रहता, कोई हीरो के पिता रहते, कोई ही, हीरो के, ठीक है, माता रहती हैं, और कोई हीरोइन के पिता माता, उनके कोई भाई, इसी तरह बहुत सारे अलग-अलग लोग होते, पात्र होते, ठीक है, कोई पुलिस भी होते हैं, ठीक, कुछ लोग। तो इसी तरह नाटक में भी सेम वही चीज़ है, ठीक है। नाटक में बहुत सारे अलग-अलग लोग होते हैं, जैसे कि नायक की बात कर रहे हैं तो उसमें जो हीरो यानी कि मुख्य होता है, ठीक है, नायक में वो दान देने वाले हैं कि बहुत ही दयालु मतलब कि टाइप का इंसान होता है, ठीक है, और वो एक बहुत ही नॉर्मल और साधारण होता है, ठीक है, मतलब कि जो आम जनता है, जो गरीब जनता है या फिर किसी की हेल्प है की ज़रूरत है तो वो करता है, ठीक है, और कुछ गलत आचरण वाले जो लोग हैं उनका वो बहिष्कार करता है और उनसे वो लड़ने का सामना करता है कि गलत काम मत करिए। इस तरह लिखेंगे ये विशेषता। अगली विशेषता ध्यान से सुनेंगे, इसमें आपको लिखना है कि नाटक का विभाजन अंकों में होना चाहिए, ठीक है, इसमें अंकों की संख्या कम से कम पाँच एवं अधिक से अधिक दस हो सकती है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। नाटक का जो विभाजन है वो अंक में होता है, ठीक है, और अंकों की जो संख्या कम से कम पाँच एवं ज़्यादा से ज़्यादा दस हो सकती है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ओके, अगली जो विशेषता है वो नाटक में मुख्य रस एक ही हो सकता है, वो श्रृंगार हो या फिर वीर रस, मतलब कि नाटक में एक ही रस होता है, चाहे श्रृंगार, वो रस तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन इसमें बताया गया है कि रस सिर्फ एक ही होता है। अगर श्रृंगार रस है तो वीर नहीं होगा और वीर है तो श्रृंगार नहीं होगा, ये विशेषता है, ठीक है। बाकी और भी कई सारी विशेषताएं दी गई, बस आप चार से पाँच तैयार कर लेंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। ओके, देखिए ये क्वेश्चन आपके अति लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, दीर्घ उत्तर यानी कि विस्तृत उत्तर में भी आ सकते हैं, ठीक है। इसलिए सारे क्वेश्चन इसमें मिक्स हैं, जिस भी क्वेश्चन का उत्तर तैयार करेंगे थोड़ा डिटेल में तैयार करेंगे, ताकि अति में आए तो छोटा लिख दे, दीर्घ में आए तो थोड़ा लॉन्ग करके आप लोग लिख दें, ठीक है। रिचर्ड्स ने अर्थ व भाव के संबंध को किन रूपों में स्वीकार किया? रिचर्ड्स एक प्रमुख, ठीक है, विद्वान है, इनसे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा फंसता है और इस भी परीक्षा में आपके करीब करीब दो क्वेश्चन पक्का फंसेंगे फंसेंगे रिचर्ड्स रिचर्ड्स से जुड़े, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो रिचर्ड्स के ने अर्थ और भाव के संबंध को बताते हुए उसके तीन रूप स्वीकार किए हैं। पहला है कि जहां अर्थ ही भाव का बोधक हो, और दूसरा है कि जहां अर्थ भाव की अनुभूति का सूचक हो, और तीसरा है जहां प्रसंग विशेष के कारण अर्थ विभिन्न भावों का सूचक हो, ठीक है। हालांकि ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रंगमंच पर किसी भी पात्र की सर्वप्रथम पहचान उसकी रूप सज्जा से होती है, ठीक है। मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में कोई मूवी देख रहे हैं तो मूवी में आप लोग आप मतलब कोई नई मूवी देख रहे हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा उसमें का हीरो कौन है, और थोड़ी देर बाद आपको पता चल जाएगा उसमें की जो हीरोइन है वो कौन है, और आपको बाद में पता चल जाएगा भैया थोड़ी देर बाद कि गुंडा कौन है, ये तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है, उसके वेशभूषा बातचीत करने से। उसी तरह जो नाटक होता है, जब स्टेज पे रंगमंच शुरू होता है, पूरा प्रोग्राम शुरू होता है, ठीक है, तब उसमें ये पता चल जाता है, उसकी वेशभूषा रूप सज्जा से पता चल जाता है कि भैया उसमें कौन राजा है, कौन रानी है, कौन प्रजा है, कौन उसके बच्चे हैं, कौन अन्य आदमी है, मंत्री, ये सब आपको पता चल जाता है, ठीक है। तो उसी से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। तो रंगमंच पर किसी भी पात्र की सर्वप्रथम पहचान उसकी रूप सज्जा से होती है, ठीक है। दर्शकों यानी कि जो देखते हैं, ठीक है, दर्शकों को पात्र के बारे में सर्वप्रथम ज्ञात उनके देश, काल, अवस्था आदि उनके उचित आहार के द्वारा ही होता है। आहार के माध्यम से पात्र के किस देश का है, उसकी क्या स्थिति है, वह किस समय का है, ठीक है, और इसका ज्ञान सहजता से हो जाता है। चूँकि मतलब कि आसानी से वो ज्ञान ये पता चल जाता है कि भैया वो कहाँ का है, किस देश का है और इसकी क्या पात्र है, मतलब कि मतलब कि किस चीज़ के लिए, मतलब कि वो, जो मतलब कि कोई नाटक है उसमें किस पात्र, मतलब कौन सा पात्र है, कौन सा उसका रोल है जिसको बोलते हैं, ठीक है, कि आपको कौन सा रोल दिया गया है, ठीक है, तो वो पता चल जाता है, ठीक है। और उसके बाद लिखेंगे चूँकि समय परिवर्तनशील होता है, ठीक है, अतः समयानुसार रहने का तरीका उस समय की दिनचर्या, क्रियाकलाप, वस्त्र, आभूषण आदि के माध्यम से पात्र के देश काल परिस्थिति का ज्ञान हो जाता है। पात्र के देश काल परिस्थिति का ज्ञान होने के बाद ही पात्र के क्या और कैसे किस वर्ण के वस्त्र होंगे, उसके अस्त्र शस्त्र कैसे होंगे, उसका केश विन्यास कैसा होगा आदि का निर्धारण आहार के अंतर्गत होता है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे। जैसे कि रामायण आप लोगों ने देखा होगा, महाभारत देखा होगा, तो उसमें आप भाई पता तो चल ही जाता है कि भैया ये इस धनुष बाण लिए हैं और इनकी वेशभूषा ये है, तो आपको पता चल जाएगा भैया कि ये राम है, और उसकी वेशभूषा पता चल जाएगा भैया लक्ष्मण है। फिर थोड़ी देर बाद आपको पता चल जाएगा सीता है, कि मतलब सबकी वेशभूषा जो बातचीत करने के अलग अलग तरीके उससे पता चल जाता है कि कौन सा किसका रोल है और कौन पात्र है, ठीक है। रोल और पात्र, इंग्लिश में रोल है और हिंदी में पात्र है, ठीक है। बस इसी तरह उत्तर लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। नाटक शब्द जो है इसकी उत्पत्ति किस प्रकार हुई है, तो इसके बारे में जान लेते हैं। नाटक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। तो भारतीय आचार्य यानी कि जो प्रमुख हैं, जो विद्वान हैं, आचार्य लोग हैं, ठीक है, इन्होंने रूपक के भेदों में नाटक को सर्वप्रथम एक सर्वोच्च स्थान दिया। मतलब कि इस क्वेश्चन का जो उत्तर है आप इसी प्रकार लिखेंगे कि जो हमारे भारतीय आचार्य हैं, विद्वान हैं, इन्होंने रूपक यानी किसी चीज़ का रूप के भेदों में नाटक को सर्वप्रथम एवं सर्वोच्च यानी कि प्रमुख स्थान दिया, इसलिए इसे सभी रूपकों की प्रकृति भी कहा जाता है नाटक को, ठीक है। नाटक जो शब्द है इसकी उत्पत्ति जो है वो नट धातु से हुई है। किसके हुई है? नट धातु से हुई है, ठीक है।
और लिखना है कि मानी जाती है या फिर माना जाता है कि जिसका अर्थ अवस्था विशेष का अनुकरण। आ, ठीक है, आंशिक, वाचिक, सात्विक एवं आहार अभिनय के द्वारा दुष्यंत, राम आदि पात्रों के साथ तदात्म्य स्थापित कर लेना ही अनुकरण है। अर्थात अनुकरणीय पात्रों के भावों को वहन व तदनुकूल अंग संचालन की प्रक्रिया को नाट्य फिर नाटक कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो परिभाषा है थोड़ी हार्ड लग रही होगी, मुझको भी लग रही, आपको भी लग रही होगी, लेकिन अभी सिंपल हम आपको समझा दे रहे हैं, ठीक है। बाकी नाटक दृश्य काव्य है, यानी कि दिखने वाला एक नाटक, नाटक जो है एक दिखने वाली कविता है या रचना है, कुछ भी समझ लीजिए, दिखने वाला जो आंखों से देख सके और समझ सके, ठीक है। जिसका प्रदर्शन अभिनय, यानी कि एक तरीके से कह सकते अभिनय का मतलब समझ रहे हैं, मेकअप करके एक तरीके से इसको बोलते हैं, ठीक है, तैयार होकर, रेडी होकर, अभिनय करके, अभिनय द्वारा होता है। इसलिए इसका प्रभाव साहित्य की अन्य विधाओं से अधिक पड़ता है, क्योंकि इसमें भाई पूरा तरह आपको प्रिपेयर होना पड़ता है, अभिनय करना पड़ता है, मेकअप करना पड़ता है, ठीक है, और पूरा का पूरा आपको तैयार होना पड़ता है, ठीक है। और ये तब फिर दिखता है, तो ये एक तरीके से कौन सा काव्य है, दृश्य काव्य है नाटक, ठीक है, ओके। इसके साथ वे नाटक जनसाधारण संबंध विधा है, इसके साथ वे नाटक जनसाधारण संबंध विधा है जिन इनमें लोक रंजन एवं लोकहित की भावना निहित होती है। लोक रंजन एवं लोक यानी लोगों की हित की भावना निहित होती है। नाट्य शास्त्र में आचार्य जो एक प्रमुख विद्वान और प्रमुख कवि हैं भरत मुनि, लिखते हैं कि नाटक का प्रयोग वह है, नाटक का प्रयोग वह है जिसमें किसी प्रसिद्ध ऐतिहासिक या काल्पनिक कथा के आधार पर नाट्यकार द्वारा उचित रूप से नाट्य प्रयोक्ता द्वारा प्रशिक्षित नट रंगमंच पर अभिनय द्वारा संगीत की सहायता से दर्शकों को रस उत्पन्न करने हेतु उनका मनोविनोद करते हुए, ठीक है, उत्पन्न करते हैं, जिसको लोग समझते हैं। तो मतलब लोगों के समझ ये प्रस्तुत किया जाता है तो उसको पता चल जाता है कि भैया संगीत के माध्यम से, ठीक है, गाना के माध्यम से, ठीक है, और उसके मन को इस तरीके से मतलब कि कुछ थोड़ा बहुत इस तरह के कुछ वर्ड्स बोलकर जिससे लोग उस आप लोगों के जो नाटक में पात्र हैं वो कुछ इस तरह के वर्ड बोल दें जिससे जो जनता बैठती, जो पब्लिक बैठती है, ठीक है, उनका जो है अपनी ओर अट्रैक्शन, अपनी ओर खिंचाव कर लें, ठीक है, कुछ शब्द ऐसे बोल दिए जाते हैं। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे, ऐसे ही उत्पत्ति हुई है। बाकी आपके समस्त उत्तर भी आप अपने अनुसार तैयार कर लीजिएगा। कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न, अगर आपको मेरे द्वारा बताया गया उत्तर नहीं समझ में आया तो क्वेश्चन नोट कर लीजिए, इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा बस, ओके। सिंपल से मेरा फंडा है। गीत नाट्य कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। बाकी नाट्य शास्त्र का रचना काल बताइए, ये पॉपुलर क्वेश्चंस के बारे में थोड़ा डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो नाट्य शास्त्र के रचनाकार जो हैं, पहले तो आप लिखेंगे कि भरत मुनि जी हैं, ठीक है। नाट्यशास्त्र के रचनाकार भरत मुनि जी हैं और भरत मुनि के व्यक्तित्व के समान ही नाट्यशास्त्र की रचना काल के विषय में भी विद्वानों ने गहन अन्वेषण किया है, लेकिन इतने गहन अन्वेषण व खोज के पश्चात भी नाट्यशास्त्र की रचना काल के संबंध में कोई निश्चित निष्कर्ष नहीं पता चल पाया है कि नाट्यशास्त्र की रचना किस सन में हुई है, किस वर्ष हुई है, ठीक है, ठीक है। इसका कोई भी एकदम से पार्टी मतलब कि एग्जैक्टली कोई पता नहीं चल पाया, लेकिन अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग इसके रचनाकाल वर्ष यानी कि रचनाकाल का समय बताया है, कोई सी ने स्पष्ट नहीं बताया है, ठीक है। अलग-अलग लोगों ने जिसके जो अनुमान है वो बताया है, ठीक है, ओके। उसके बाद लिखेंगे कि विभिन्न विद्वानों द्वारा नाट्यशास्त्र का रचना काल ईसा पूर्व से लेकर चौथी शताब्दी तक स्वीकारा गया है, लेकिन यह भी पूर्णतः भ्रमित करने वाला तथा असंतोषजनक रहा है। यद्यप भारतीय विद्वानों द्वारा इसका बिना सोचे समझे अनुकरण किया गया, कुछ विद्वानों के द्वारा इस ग्रंथ का रचना काल ईसा पूर्व के जन्म के 100 से 200 वर्ष पहले या बाद का बताया गया, परंतु सत्य तो यह है कि इस महान ग्रंथ की विषय वस्तु वैदिक काल से ही चली आ रही है। मतलब कि कब से चली आ रही? वैदिक काल से ही चली आ रही, ठीक है। पुराणों तथा अन्य ग्रंथों से ज्ञात होता है कि भारत में इस ग्रंथ से संबंधित विषय वस्तु का उल्लेख अनेक प्राचीन ग्रंथों से प्राप्त होता है, जैसे कि रामायण से, महाभारत से एवं पतंजलि आदि से इसका क्या पता चलता है, ग्रंथों से, ठीक है, इसका उल्लेख पता चलता है, ठीक है। इनसे प्राप्त साक्ष्यों के आधार पर कहा जा सकता है कि भारत में ईसा के कई सौ वर्ष पूर्व ही नाट्यशास्त्र की रचना हो चुकी थी, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके परिचय के बारे में, और भी थोड़ी जानकारी लिखी गई है तो कि आपको पढ़ लेना, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला भी पॉइंट आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है कि नाट्यशास्त्र के कुल कितने अध्याय हैं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे आचार्य अभिनवगुप्त के अनुसार नाट्यशास्त्र में कुल 36 कितने अध्याय हैं, 36 अध्याय हैं, जिसमें ध्यान सुनेंगे 36 अध्याय हैं, जिसमें से कुल चार हजार चार सौ छब्बीस श्लोक एवं कुछ अंश गद्य के भी हैं, ठीक है। और नाट्यशास्त्र प्रत्य प्रत्यभिज्ञान दर्शन की छाप है, इसमें स्वीकृत 36 मूल तत्व के प्रतीक स्वरूप नाट्यशास्त्र में कुल 36 अध्याय हैं, जिनका वर्णन आपको लिख देना है फिलहाल इंटरनेट पर सर्च करके या फिर अपनी सीरीज में, ठीक है। इतना परिचय लिख देंगे, अति लघु उत्तरीय में आया तो पूरे नंबर कुल मिला के मिल जाएंगे आपको, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रतीकवाद का मूल्यांकन कीजिए, ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। और यथार्थवादी साहित्य की प्रवृत्तियाँ, ये आपको दीर्घ उत्तरीय फिर लघु उत्तरीय में ज़्यादा देखने को मिलता है, हमेशा नहीं आता, तो कुल मिला के अस्सी प्रतिशत उम्मीद है आने की, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक, ठीक है, अस्सी प्रतिशत उम्मीद है आने की। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि कई बार परीक्षा में फंस चुका है और आपकी भी परीक्षा में आने की उम्मीद है, ठीक है। इसका उत्तर लिखना कि काव्य भाषा सिद्धांत का मूल्यांकन कीजिए। ये क्वेश्चन है कि काव्य भाषा जो होती है, कविता की जो भाषा होती है उसके सिद्धांत के मूल्यांकन के बारे में लिखिए। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि कोलरिज द्वारा वर्ड्सवर्थ के यानी कि प्रमुख जो विद्वान है जिनका नाम है वर्ड्सवर्थ ने काव्य यानी कि कविता भाषा सिद्धांत की आलोचना अत्यंत, ठीक है, अत्यंत सूक्ष्म तथा गहरे, मतलब कि बहुत ही छोटे छोटे पॉइंट पकड़े और नीचे गहराइयों तक गए हैं, मतलब कि उस चीज़ के बारे में अच्छे से इन्होंने गहन अध्ययन किया है, ठीक है। कॉलरिज की इस आलोचना का महत्व थोड़ा कम रह जाता है क्योंकि वर्ड्सवर्थ द्वारा रचित आमुख से पहले कॉलरिज सहमत थे तथा वे पुस्तक के संकलन में सहायक थे। साथ ही यह भी ध्यान रखने योग्य है कि वर्ड्सवर्थ ने काव्य पुस्तक का संकलन आलोचना के उद्देश्य नहीं किया था। ध्यान से सुनेंगे, इसका उद्देश्य इसलिए नहीं किया था कि ये आलोचना है, ठीक है।
ठीक है, और ना ही वह आलोचक रूप में प्रसिद्ध थे, मतलब कि ये नहीं कि वो आलोचक हैं, आलोचक की टाइप की रचनाएं लिखते हैं, ऐसा कोई प्रसिद्धि नहीं थी उनकी। हालांकि उन्होंने कवियों की मान्यताओं को एक सिरे से नकार दिया था। यद्यपि काव्य भाषा सिद्धांत की खूब आलोचना हुई, परंतु इसके आधार पर वर्ष वर्ष द्वारा कवियों की कृत्रिमता, बनावटीपन तथा ठीक है आडंबरपूर्ण भाषा का बहिष्कार किया गया, यानी कि उसको इग्नोर किया गया। सिर्फ बहिष्कार ही नहीं, उनके द्वारा एक नवीन दृष्टि प्रस्तुत की गई तथा इसने काव्य रचना में जनसाधारण के भावों को भी सम्मिलित किया है। ठीक है, तो बेसिक सा प्रश्न है, आने की उम्मीद पक्का है तो तैयार कर सकते हैं इसको। ठीक है, अपनी भाषा में तैयार कर सकते हैं, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है लेकिन। ठीक है, विखंडनवाद की सीमाएं बताइए, इतना महत्वपूर्ण नहीं तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अभिनय का अर्थ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है तो इसको आपको जरूर पढ़ लेना है। ठीक है, भरत मुनि, आचार्य भरत मुनि नाट्यशास्त्र में अभिनय शब्द की निरुक्त करते हुए कहते हैं कि अभिनय शब्द, ठीक है, पिणुज्ञ धातु में अभि उपसर्ग लाकर बना है। ठीक है, तो इस प्रकार थोड़ा परिचय लिख लेंगे। कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न, इसका उत्तर आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, मेरा कोई वो नहीं कि मेरे द्वारा बताएगा उत्तर ही तैयार करें, बेसिक सा, और आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं, फिर सीरीज क्वेश्चन बैंक में भी आप अपने देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन वन लाइनर है, यह तिलक उत्तर में ज़्यादा फंसते हैं कि स्वच्छंद ठीक है स्वच्छंदतावादी पाश्चात्य विद्वानों के नाम लिखिए, तो जिसमें से नंबर एक पे कोलरिज है, नंबर दो पे शैली है, नंबर तीन पे कीट्स है। ठीक है, तो ये प्रमुख विद्वान हैं। अगले के किन्हीं दो प्रसिद्ध मार्क्सवादी आलोचकों के नाम लिखना है, तो वहाँ पर डॉक्टर नामवर सिंह और दूसरे डॉक्टर परमानंद श्रीवास्तव जी ये हैं। ठीक है, मार्क्सवादी आलोचक, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि उत्तर संरचनावाद का जन्म कहाँ हुआ? फ्रांस में हुआ है। ठीक है, और अगला प्रश्न है कि औचित्य के प्रमुख भेद कितने हैं, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, कभी कदार आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि दो मनोविश्लेषणवादी चिंतकों का नाम लिखिए, जिसमें से पहले एक पे नंबर पे लिखेंगे सिग, ठीक है, सिगमंड फ्रायड, और नंबर दो पे लिखेंगे युंग। ठीक है, और अगला कि काव्य के हेतु यानी कि रचना के हेतु पर प्रकाश डाली, ये भी इतना महत्वपूर्ण इग्नोर कर देंगे। ठीक है, मन के तीन स्तर, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, लेकिन इस बार गारंटी नहीं कि आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन तैयार कर लेंगे तो आप लोगों के लिए हेल्पफुल साबित हो सकता है। ठीक है, चेतन, अचेतन और अर्धचेतन, ये तीन प्रमुख मन के स्तर होते हैं, लेवल होते हैं, जिनको आपको ध्यान देना है। ठीक है, अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मार्क्सवादी साहित्य की मुख्य स्थापनाएं बताइए, ये महत्वपूर्ण, इसको तैयार कर लेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन गारंटी वाला, जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है कि भैया ध्वनि कितने प्रकार की होती है, उनके नाम लिखिए। तो ध्वनि दो प्रकार की होती है, पहला है कि ठीक है अभि अभिधा मूल ध्वनि, दूसरा है लक्षणा मूल ध्वनि। ये दो प्रकार की ध्वनि होती है, इनको आपको याद रखना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। और कई सारे क्वेश्चन आपको अरस्तु जो कि प्रमुख विद्वान है, प्रमुख साहित्यकार हैं, ठीक है, तो दो प्रश्न अरस्तु से जुड़े क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे, इनके बारे में जितना हो सके तैयार कर लीजिएगा, करीब करीब 10 से 12 नंबर पक्के होंगे। ठीक है, तो अरस्तु के काव्य संबंधी दो सिद्धांत हैं, पहला है कि अनुकरण सिद्धांत, दूसरा है विरेचन सिद्धांत। ठीक है, और अगला प्रश्न है कि आई ए रिचर्ड्स के तीन प्रमुख ग्रंथों के नाम लिखेंगे, ठीक है। तो पहला ग्रंथ इनका है फाउंडेशन ऑफ, ठीक है, एस्थेटिक्स, और दूसरा है दी मीनिंग ऑफ मीनिंग सन जो कि तेईस में रिलीज यानी प्रकाशित हुई, और तीसरी है कि दी पीपल ऑफ लिटरेरी, ठीक है, क्रिटिसिज्म सन 1924 में प्रकाशित हुई, ठीक है। तो इनकी कुछ प्रमुख तीन ग्रंथ हैं और किस सन में प्रकाशित हुई उनका सन भी पड़ा है, इंपॉर्टेंट है तो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला कि आई ए रिचर्ड्स ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इन्होंने मूल सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। और रिचर्ड्स के मन को क्या कहा है, तो रिचर्ड्स ने मन को आवेगों का तंत्र कहा है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो आई ए रिचर्ड्स ने काव्य के कितने भेद बताए हैं, माने हैं, तो ये दो भेद माने हैं। नंबर है अपवर्ती कविता, दूसरी है अन, ठीक है, अंतर्वेशी कविता। ये दो प्रमुख प्रकार की किसी भी कविता के, किसी भी रचना के भेद माने हैं रिचर्ड्स जी ने, ठीक है, जो कि विद्वान और प्रमुख हिंदी के बहुत ही, ठीक है, आलोचक और, ठीक है, रचनाकार भी हैं। और अगला प्रश्न है कि रिचर्ड्स ने भाषा के कितने प्रयोग बताए हैं, तो दो प्रयोग बताए हैं, पहला वैज्ञानिक प्रयोग और दूसरा है रागात्मक प्रयोग। और रिचर्ड्स के प्रमुख ग्रंथों के नाम लिखेंगे तो पढ़ लीजिएगा, इनके दो प्रमुख ग्रंथ हैं, फिलासफी ऑफ द, ठीक है, रिपोर्टी करके एक इनका ग्रंथ है, ठीक है, एक प्रमुख ग्रंथ इनका यही है, ध्यान रखेंगे। और इनका पूरा नाम है आई ए रिचर्ड्स का, ये भी ध्यान रखेंगे कि आइवर आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है, रिचर्ड्स ये उनका पूरा नाम है। टी एफ इलियट का जन्म, टी एफ इलियट से जुड़ा भी एक क्वेश्चन पक्का आएगा, आएगा, हो सकता दो आ जाए लेकिन एक तो पक्का आएगा, ठीक है। तो टी एफ इलियट का जन्म अमेरिका में हुआ था, ठीक है, और इनका भी पूरा नाम दिया गया, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो एक दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब क्वेश्चन है कि भैया अलंकार के भेद बताइए, तो अलंकार के तीन भेद होते हैं, आप सभी को मालूम ही है, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। और किन्हीं दो शब्दालंकारों के नाम लिखेंगे तो दो शब्दालंकार में आ जाएगा अनुप्रास आता है, यमक आता है, श्लेष आता है और वक्रोक्ति आता है। ये हैं शब्दालंकार के टाइप, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और अलंकार, वो यमक अलंकार का उदाहरण आप लोग पढ़ लीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है, यमक की परिभाषा और यमक के उदाहरण, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि अलंकार संप्रदाय के समर्थक कौन-कौन है, तो अलंकार संप्रदाय के जिन्होंने समर्थक किया उनका नाम है आचार्य भामा जी, जयदेव जी, आचार्य केशव जी, ठीक है, ये कुछ प्रमुख, ठीक है, अलंकार संप्रदाय जो है इसके समर्थक हैं, इसके सपोर्टर हैं, तो इस प्रकार लिखेंगे। अगला है कि किन्हीं दो शब्दालंकारों के नाम, सेम वही क्वेश्चन है, ठीक है, और इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। और वक्रोक्ति के कितने भेद होते हैं ये भी कभी कभार आ जाता है, तो इसके छः भेद होते हैं, आपको ध्यान रखना है, छः के बारे में तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ये पीडीएफ आपको हम प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है, ओके। प्रश्न जो है गारंटी वाला हमेशा पूछा ही पूछा जाता है, ऐसी कोई परीक्षा नहीं गई जिसमें क्वेश्चन ना आया हो, और इस क्वेश्चन की हम एक सौ परसेंट गारंटी ले रहे हैं, फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि रस के भेद बताइए, तो रस के नौ प्रकार होते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। आचार्य अभिनव गुप्त और सम्राट ने नौ ही रस माने हैं, जिसमें से आप लोगों के समस्त कुछ नौ रस प्रस्तुत हैं जिनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पहला है श्रृंगार रस, दूसरा है हाफ रस, तीसरा है करुण रस, चौथा आपका रौद्र रस है, पांचवा वीर रस है, भयानक रस है, विभत्स रस है, अद्भुत रस है और शांत रस है, ठीक है।
तो इन आप लोगों को इनको तो ज़रूर तैयार कर लेना। आप लोग कितने भेद होते हैं रस के वो तैयार कर लेना, प्लस उनके नाम क्या क्या ये तैयार कर लीजिएगा, गारंटी ये प्रश्न फंसेगा, तो अभी से बोल रहा हूँ, अभी रट लीजिए, ठीक है। उसके बाद शब्द शक्ति कितने प्रकार की होती है, ये इस प्रश्न की गारंटी नहीं है, लेकिन कभी कदार फंसता है, ठीक है, ओके। उसके बाद मार्क्सवादी आलोचकों की समीक्षा कीजिए, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। नई समीक्षा का नामकरण, ये भी हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। यथार्थवादी साहित्य की प्रवृत्तियाँ, ये इंपॉर्टेंट है, ये कभी कदार मतलब कि ज़्यादातर फंसता ही फंसता है परीक्षा में, ठीक है, तो इसको जरूर ध्यान देंगे आप लोग, ओके। नाटक की मुख्य विशेषता आपको हम बता ही चुके हैं, ठीक है। और ये सारे जो इस वीडियो में क्वेश्चन दिए गए हैं इनको आपको तैयार कर लेना है। बाकी इस पीडीएफ को हम Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो आप वहाँ पे इसको डाउनलोड करके इसमें दिए गए क्वेश्चन एंड आंसर तैयार कर लीजिएगा। तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि 40 से 50 नंबर की आपकी ज़रूर हेल्प मिल जाएगी। 75 जिसमें भाई गारंटी वाला होता है कि आप लोग इसमें से 60 60 लेकर आ सकते हैं, उसमें हम 60 की बात करते हैं। जिसमें से 40-50 होती है उसमें हम 40 से 50 की बात करते हैं कि भैया 75 में से आप 40 से 50 नंबर ला सकते हैं इस वीडियो में जो दिए गए क्वेश्चन और उसका उत्तर तैयार करके, ठीक है। और बाकी कुछ क्वेश्चन को हम आप लोगों को कुछ यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं हो चुकी हैं, ठीक है, तो उस मॉडल पेपर को भी हम अटैच कर देंगे, तो उसमें दिए गए क्वेश्चन की भी आपको तैयार कर लेना है, वो आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगे, ठीक है, उसका उत्तर। तो इस प्रकार आप तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। इसको हम Telegram व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा देंगे। कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछें और मिलते हैं हम आपको एक और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।